हेलो दोस्तों, मेरा नाम है साहिल और स्वागत करता हूँ आप सबका HTML5 क्रैश कोर्स के tutorial series में। ये इस सीरीज़ का पहला video है जिसमें हम Internet के बारे में सीखेंगे। दोस्तों, आप, मैं, हम सब अपनी डेली लाइफ में Internet का यूज़ करते हैं। फिर चाहे वो किसी को वीडियो कॉल करना हो, अपने स्मार्टफोन को चलाना हो या फिर ऑफिस का कोई काम करना हो, हर जगह हम Internet का यूज़ करते हैं। सुबह उठने से रात को सोने तक हम Internet को यूज़ करते हैं। लेकिन आखिर में ये Internet क्या है और Internet काम कैसे करता है, इन सवालों के जवाब आपको इस video में मिलेंगे। तो दोस्तों, video को आखिर तक ज़रूर देखिए, ये video बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं कि Internet क्या है। सिंपल भाषा में आपसे कहूँ तो Internet एक इंटरनेशनल कनेक्शन ऑफ कंप्यूटर्स है, जिसमें वर्ल्ड के सारे कंप्यूटर्स को एक साथ जोड़ा जाता है और उनके बीच डेटा ट्रांसफ़र किया जाता है। दोस्तों, जितना आसान ये सुनने को लगता है उतना आसान ये है नहीं। Internet आखिर कैसे बना, किसने बनाया, ये आपको आगे पता चलेगा, तो video को आखिर तक ज़रूर देखना। अभी हम देखेंगे कि Internet आखिर किसने बनाया और ये कैसे बना। बॉब कैन और विंट सर्फ नाम के दो साइंटिस्ट 1970 दशक के आसपास एक ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे जिसको आज हम Internet बोलते हैं। उसी समय यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के डिफेंस डिपार्टमेंट ने उनके लिए एक ऐसा सिस्टम बनाया ताकि वो अपने डेटा को शेयर कर पाए। उस सिस्टम को उन्होंने नाम दिया एरपानेट, यानी कि advance research project agency network. दोस्तों, एरपानेट ने चार कंप्यूटर को एक साथ जोड़ा और उनके बीच डेटा का ट्रांसफ़र किया। ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होने के बाद एरपानेट में कुछ लोकल यूनिवर्सिटीज़ को भी शामिल किया गया, उनको जोड़ा गया ताकि वो अपना डेटा शेयर कर पाए। दोस्तों, एक और साइंटिस्ट एक ऐसे कम्युनिकेशन सिस्टम बनाने में लगे हुए थे जो कि न्यूक्लियर अटैक भी सर्वाइव कर पाए। इनका नाम था पॉल बैरन। पॉल बैरन ने डिस्ट्रीब्यूटेड मेश नेटवर्क सिस्टम की निर्मित की। इस डिस्ट्रीब्यूटेड मेश नेटवर्क की वजह से ही आज हम पूरी दुनिया में Internet को चला पा रहे हैं। दोस्तों, अब हम देखेंगे कि Internet काम कैसे करता है। आप में से कुछ लोगों को लगता होगा कि Internet सैटेलाइट की वजह से चलता है, या फिर केबल्स Internet को चलाती है, या फिर रेडियो वेव्स या मोबाइल टावर से हम Internet को यूज़ करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है दुनिया का 99% जो Internet है ये सिर्फ Fiber Optic केबल की वजह से चल रहा है। ये जो Fiber Optic केबल्स है ये पूरी दुनिया में समुद्र के अंदर कंट्री टू कंट्री बिछाई गई है, जिससे हर एक कंट्री दूसरे कंट्री से कनेक्टेड है और हम Internet को यूज़ करते हैं। हम एक वेबसाइट देखेंगे जिसमें हम ये देखेंगे कि कैसे ये केबल्स बिछाई गई है। तो दोस्तों, अब हम इस वेबसाइट पे आ गए हैं जिसका नाम है सबमरीन केबल मैप डॉट कॉम। ये वेबसाइट पे आपको पूरे वर्ल्ड का मैप दिखाई देगा और फिर ये मैप में आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की लाइन दिख रही होगी। ये लाइंस और कुछ नहीं बल्कि वो Fiber Optic केबल्स है जिसको मैंने पहले बताया था। ये सारी के कनेक्टेड है और ये समुद्र के अंदर से बिछाई गई है। तो जल्दी से हम इंडिया की कंट्री में जूम करते हैं और फिर हमको दिखेगा कि यहाँ पे इंडिया में बहुत सारी केबल्स आ रही है जो हर एक पॉइंट को कनेक्ट करती है। यहाँ पे जो पहला पॉइंट है वहाँ पे ज़्यादा केबल्स है, वो है मुंबई का पॉइंट। उसके बाद आता है हमारा चेन्नई का पॉइंट और ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हमें देखने को मिलेंगे। तो आप जल्दी से जाके इस वेबसाइट को चेक कीजिए। इस वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। दोस्तों, अब ये Internet Fiber Optic cables के थ्रू हमारे कंट्री तक तो आ गया, लेकिन अब ये हर एक कंट्री से हर एक स्टेट तक, हर एक विलेज तक और हर एक यूज़र तक कैसे पहुंचता है? तो ये Internet पास होता है थ्री टीयर से, टीयर वन, टीयर टू और tier three. Tier one, tier two और टीयर थ्री में अलग अलग कंपनियां काम करती है जो हम तक Internet पहुंचाती है। टीयर वन कंपनीज ये कंपनीज होती है जो Fiber Optic cables को मैनेज करती है या फिर उनको बिछाती है। Tier two companies tier one से Internet खरीदती है और फिर ये यूज़र तक Internet पहुंचाती है। दोस्तों, इंडिया में टीयर वन में चार कंपनीज ऑपरेट करती है जिनका नाम है टाटा, भारती इंफ्राटेल, वीएसएनएल और रिलायंस। टीयर टू में सारी मोबाइल कम्युनिकेशन कंपनीज आती है जैसे कि Reliance, Idea, Vodafone, Airtel, Jio etcetera. और टीयर थ्री में लोकल सर्विस प्रोवाइडर्स आते हैं जिनमें ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइडर्स जैसे कि तिकोना, हैथवे और एनी अदर प्रोवाइडर्स का समावेश होता है। तो इस tutorial का मैं समराइज़ करना चाहता हूँ और इस video को आपने अगर पूरा देखा होगा तो आप ये जान चुके होंगे कि आखिर Internet होता क्या है, Internet को किसने बनाया है और Internet काम कैसे करता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको video अच्छी लगी या नहीं लगी। लास्ट में जाते जाते मैं आपको कहूँगा कि आप मेरे इंस्टाग्राम के पेज को ज़रूर फॉलो कीजिए। वहाँ पे मैं इस video के ऊपर क्वेश्चंस डालूंगा तो आप उन क्वेश्चंस का आंसर दे पाओगे और मेरी नई नई पोस्ट आप वहाँ पे देख पाओगे। Thank you very much for watching.